नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल धूप आरात्रिक में। दोस्तों, दीपावली करीब आ ही चुका है और दीपावली के समय बहुत सारे लोगों का एक सवाल जो है आजकल मैं बहुत देख रहा हूँ, बहुत सारे आ, मैंने जो चैनल पर भी विजिट किए हैं, यानी कि यूट्यूब पर बहुत सारे चैनल पे जहाँ पर मैंने देखा है वहाँ पर भी ये दिखाई जा रही है और बहुत सारे लोगों का ये प्रश्न भी रहता है। मुझे बहुत सारे लोगों ने पूछा भी है और कई बार जो है आलोचना करते हुए इस सवाल को मैंने जो है नोट भी किया है कि ये सवाल क्यों लोगों के मन में ऐसे उठता है। दोस्तों, सवाल ये है कि दीपावली के दिन जो है माँ लक्ष्मी की आरती करें या ना करें, क्योंकि बहुत सारे एक वीडियोस में मैंने देखा है कि वहाँ पर कहा जा रहा है कि अगर आप जो है ए दीपावली के दिन माँ लक्ष्मी की आरती करते हैं तो आरती करने का मतलब होता है कि आप भगवान को वो पूजा आ लेकर चले जाने के लिए बोल रहे हैं, पर जो माँ लक्ष्मी है उसे हम कभी जाने के लिए नहीं कह सकते क्योंकि तो हमारी धन की हानि होती है। दोस्तों, सबसे पहले तो मेरा एक सवाल है, क्या हम किसी भगवान की पूजा या आरती जब अपने घर पे करते हैं, चाहे वो श्री गणेश जी की करे चाहे वो माँ सरस्वती की करे, तो हम उनकी आरती करते हैं, यानी कि उन्हें हम चले जाने के लिए कहेंगे? ये कोई विषय तो नहीं हुआ दोस्तों। हम माता रानी की जो है नवरात्र के दौरान नौ दिनों तक आरती करते हैं, तो क्या नौ दिनों तक आरती करके हम माँ को कहते हैं कि माँ आप हमारी ये आरती ग्रहण करें और आज चले जाइए, और दूसरे दिन फिर से आरती करते और कहते कि माँ आप अब आज भी चले जाइए? तो ये कोई तरीका नहीं हुआ दोस्तों, ये कोई विषय ही नहीं हुआ कि आरती का मतलब ये होता है। आरती को इस तरीके से गलत तरीके से बिल्कुल भी लोगों के सामने उपस्थित करना नहीं चाहिए। आरती जो है दोस्तों एक स्वतंत्र और संपूर्ण पूजा है। अगर आप पूजा की कोई क्रिया विधि मंत्र इन सारी चीज़ों को अगर नहीं कर पा रहे हैं दोस्तों, तो स्कंद पुराण में ये कहा गया है दोस्तों, स्कंद पुराण में ये बहुत ही स्पष्टता से कहा गया है कि केवल आरती करने से आपको उस पूरे पूजा का फल मिल सकता है या फिर केवल आरती करने से आपकी पूजा संपूर्ण मानी जाएगी। हाँ दोस्तों, इसीलिए आरती की जाती है। और अगर आप पूजा करते भी हैं, यानी कि आप षोडश उपचार या फिर कोई भी उपचार से अगर आप पूजा करते भी हैं दोस्तों, तो अगर आप अंत में आरती ना करते हैं तो आपकी पूजा अपूर्ण रह जाती है दोस्तों। क्योंकि कहते कि पूजा के समय हम जो है हम लोग जो है गृहस्थ है दोस्तों, हमारे ये हर उच्चारण मंत्र का उच्चारण या फिर क्रिया विधि जो ये सब कुछ है, ये हम लोग हर समय सही तरीके से नहीं कर पाते हैं। हम चाहे कितना भी कोशिश क्यों ना करें दोस्तों, हम पूरी तरीके से सौ प्रतिशत तो इसे सही नहीं कर सकते। तो आरती जो होती है दोस्तों वो इन सारी चीज़ों की दोष मुक्ति करती है, यानी कि आप अगर सारी चीज़ों को ना भी कर पा रहे हैं, यानी कि आप सही तरीके से अगर ना भी कर पाए पूजा या फिर जो भी सारी क्रिया है, जो भी सारे मंत्र हैं, तो आप केवल भक्ति भावना के साथ आप आरती कर दीजिए दोस्तों, तो लक्ष्मी नारायण उसी से प्रसन्न हो जाते और आपकी पूजा में कोई भी अगर दोष त्रुटि हुई है तो वो उसकी वो समाधान कर देते। तो आरती एक तरीके से क्षमा याचना भी है दोस्तों। तो इसलिए आरती को लेकर इस तरीके से गलत धारणा मुझे नहीं पता लोगों के मन में क्यों फैलाई जा रही है। आरती जो है सबसे श्रेष्ठ माना जाता है पूजा की किसी भी विधि और नियम से, क्योंकि आरती हर कोई कर सकता है। आप कई पर्व है वहाँ पर आरती कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों देखिए, धूप दीप जलाकर आरती करना हर किसी को, हर किसी का हक है। भगवान के प्रति हम प्रतिदिन हो या फिर लक्ष्मी पूजन यानी कि दीपावली के दिन हो या फिर कोई भी और पूजन हो दोस्तों, हम कुछ भी ना करें पर आरती के माध्यम से धूप दीप, अगर हम पंच निराजन ना भी करें दोस्तों, तो कम से कम धूप दीप से हम आरती करके भगवान की पूजा कर ही सकते हैं। हाँ दोस्तों, वैसे दोस्तों यहाँ पर एक बात मैं आपको कह देता हूँ, कभी कि एक चीज़ से आरती ना करें, यानी कि बहुत सारे लोग केवल धूप से आरती करते, केवल दीप से आरती करते, ऐसा नहीं करे दोस्तों। हमेशा जो है कम से कम दो चीज़ से आरती करें, यानी कि धूप दीप, पहले धूप से आरती करें, उसके बाद दीपक से आरती करें, पंच दीपक से आरती करें और उसके बाद जो है दोस्तों आप प्रणिपात यानी कि प्रणाम करें। दोस्तों हमेशा आरती के बाद जो है प्रणाम अवश्य करना चाहिए। और आप लक्ष्मी नारायण की पूजा कर रहे हैं तो आरती के अंत में अगर शंख ध्वनि करते हैं, ये तो बहुत ही अच्छा होता है दोस्तों। आपके पूरे घर में जो है धूप दीप की पॉजिटिविटी के साथ साथ शंख ध्वनि करने से जो है ये पॉजिटिविटी और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। वैसे बहुत सारे प्रदेशों में ये नियम होता है कि लक्ष्मी पूजन के दिन जो है घंटी नहीं बजाई जाती है, तो आप ये अपने प्रदेश के अनुसार कर सकते हैं दोस्तों। पर दीपावली के दिन दोस्तों आरती आप ज़रूर करें। अगर हो सके दोस्तों तो मंगल Dhoop Aarti से आप शुरू करें, यानी कि पूजा जब आप शुरू कर रहे हैं तो भगवान गणेश की सर्वप्रथम अर्चना करें और उसके बाद जो है लक्ष्मी ई नारायण और श्री गणेश की जो है मंगल Dhoop Aarti करे। उसके बाद जो है ए षोडश विधि से या फिर जो दश उपचार से है ए उस विधि के साथ जो है लक्ष्मी नारायण की पूजा करे और उसके बाद जो है ए पूजांग आरती यानी कि संपूर्ण पूजा की आरती आप ज़रूर करें दोस्तों। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी आप अपने दिमाग में मत बिठाइए कि आरती करने का मतलब ये है कि आ, हमने भगवान को कहा और हमने आरती की और भगवान को कहते हैं कि आप अपने स्थान पे चले जाइए, हमारे घर से ये आप आए थे, हमने आरती कर दी, अब आप चले जाइए। ये गलत भावना है दोस्तों। हम क्या सिर्फ हम लक्ष्मी माँ को ही अपने घर पे बंदी बनाकर रखना चाहते हैं? ये तो एक तरह की ऐसी धारणा हो गई दोस्तों। लक्ष्मी का मतलब समृद्ध होता है, लक्ष्मी का मतलब होता है खुशियाँ। लक्ष्मी की मतलब सिर्फ धन से मत जोड़कर देखिए दोस्तों, लक्ष्मी का मतलब होता है दोस्तों श्री, यानी कि सौंदर्यता। अगर आपके घर पे बहुत सारे पैसे हैं पर जो है दोस्तों अगर आपके घर में सौंदर्यता नहीं है, आपके साफ सफाई नहीं है, आप धूप दीप नहीं करते हैं रोज़ दोस्तों, तो वहाँ पर लक्ष्मी माँ कभी भी नहीं रहती है। क्योंकि पैसे जो है ना ये बहुत सारे लोगों के पास हो सकती है, पर जो है खुशियाँ ये हर किसी के पास नहीं हो सकती है दोस्तों। तो माँ लक्ष्मी इसी के प्रतीक है। ये दीपावली के दिन हम एक दूसरे के साथ खुशियाँ बांटते हैं दोस्तों। माँ लक्ष्मी को जो है ये इस तरीके से बंदी बनाने की ये जो सोच है ना, ये बिल्कुल भी सही नहीं है दोस्तों। और वैसे भी दोस्तों वो हम जो भी देवी, हम गणपति बप्पा या फिर किसी और की अगर पूजा करते तो हम उन्हें क्या कहेंगे कि आप चले जाइए आरती लेकर। और माँ लक्ष्मी क्योंकि सिर्फ धन की देवी मानकर हम पूजा करते, इसीलिए उन्हें हम रख देते हैं घर पे। ये किस तरह की सोच है दोस्तों, ये बिल्कुल भी सही सोच नहीं है। जो लोग इस तरह की वीडियोस बना रहे हैं, मैं उनसे एक विनम्र निवेदन करना चाहूँगा कि इस तरह की वीडियो बिल्कुल ना बनाया जाए और लोगों को इस तरह की मिसगाइड जो है ये बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए दोस्तों। खैर दोस्तों ओ ये तो ओ अपनी अपनी हर किसी की भावना और सोच की बात है। हाँ, हो सकता है कि ये उन्होंने भी ये परंपरागत तरीके से यही कुछ देखा होगा, तभी जो है वो इस तरीके के विषय को लेकर बोल रहे हैं। पर दोस्तों देखिए, हर चीज़ को ना बनाने से पहले सही और गलत को एक बार विचार करना चाहिए और सोचना चाहिए कि हम जिस तरह की चीज़ें बना रहे हैं उससे किसी की भावना को ठेस ना पहुंचे। दोस्तों मैं यहाँ पर किसी की निंदा या फिर किसी और की वीडियो की जो है आ, मैं कोई व्याख्या करने पर नहीं बैठा हूँ यहाँ पर दोस्तों। मैं आप लोगों से बस इतना ही निवेदन करूँगा दोस्तों ओ कि आप लोग जो है माँ लक्ष्मी की श्री नारायण की आरती इस दिन ज़रूर करें दोस्तों। और अगर हो सके दोस्तों ओ तो आप जो है रात्रि के समय भी एक बार, यानी कि कहते हैं कि माँ लक्ष्मी ई रात्रि के समय, तो उस दिन अगर हो सके दोस्तों आप चालीसा पढ़े, आप माँ की भजन करें और धूप दीप जला कर रखें। धूप दीप से आप आरती भी कर सकते हैं चालीसा पढ़ते हुए, या फिर जय लक्ष्मी माता जय जगदीश हरे, इस चीज़ के साथ आ, आप अपने मन पसंद के अनुसार भी पूजा के बाद रात्रि के समय भी आप आरती कर सकते हैं। क्योंकि कहते हैं कि माँ जो है रात्रि के समय ही भ्रमण करती है कि कौन आ, उनकी पूजा कर रही है, आरती करे, धूप दीप किसी ने जलाकर जागरण कर रही है। तो दोस्तों वो इस तरीके से ये ही माँ लक्ष्मी को सोचे दोस्तों। माँ लक्ष्मी जो है आपके घर आए और बहुत से पॉजिटिव एनर्जी, बहुत से खुशियाँ दे जाए, ताकि पूरे साल भर जो है आपके काम करने की एनर्जी हो। आप कोई भी काम कर रहे हैं, आप विद्या है यानी कि आप रिसर्च की काम कर रहे हैं किसी विषय पर, तो उसमें आपकी समृद्धि हो दोस्तों। दोस्तों आप अगर बहुत अच्छे खाना बनाते हैं ना, तो उसमें माँ अन्नपूर्णा की तरह आपको आशीर्वाद दे कि उस आ, खाना बनाने को लेकर ही आप बहुत आगे जाए दोस्तों। आप अगर व्यापार करते तो आपके व्यापार में भी जो है बहुत ही अच्छे तरीके की वृद्धि हो दोस्तों। और अगर आप कोई और काम नौकरी कर रहे हैं तो उसे आप बहुत सही तरीके से, एकाग्र तरीके से कर पाए, ये पॉजिटिव एनर्जी माँ लक्ष्मी आपके घर दे जाए, यही प्रार्थना करें दोस्तों। और इसी के साथ आरती करें। आरती आरती का मतलब ही होता है दोस्तों कि आपके घर में पॉजिटिव एनर्जी, क्योंकि ये धूप दीप के सुगंध जब फैलता है पूरे घर में, उसके साथ साथ भगवान के कीर्तन, भगवान के आरती गायन, शंख ध्वनि, ये सब कुछ जो मिलकर जो है ना एक पॉजिटिविटी भर देता है दोस्तों। मन से सारे नकारात्मकता, घर से सारे नकारात्मकता दूर हो जाते हैं दोस्तों। इसलिए दोस्तों अगर आप लोग माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं इस दीपावली में, तो इस दीपावली में आरती ज़रूर करें दोस्तों। आप धूप दीप से आरती कर सकते हैं या फिर धूप दीप जलपूर्ण शंख पुष्प चामर से भी आरती कर सकते हैं। आप अपने पसंद के अनुसार करें दोस्तों। मैं यहाँ पर नहीं कहूँगा कि आप किस तरीके से करें, पर दो चीज़ कम से कम आप आरती में ज़रूर रखिए, यानी कि किसी भी एक चीज़ से आरती ना करें। बहुत सारे लोग केवल धूप से आरती कर देते, केवल दीप से आरती कर देते, ये ना करें दोस्तों। धूप और दीप कम से इन दोनों का प्रयोग करके ही आप आरती ज़रूर करें दोस्तों। तो दोस्तों ओ मैंने आपको इस वीडियो में बताया कि आरती ई जो है ये वो करना ही चाहिए दीपावली के दिन। किसी के ए, आ, ऐसे विषय पर या फिर ऐसी बातों पर बिल्कुल भी आप भ्रमित ना हो दोस्तों। आप मन खोलकर जो है Lakshmi नारायण की आरती करें, आरती गायन करें और बहुत ही अच्छी से खुशियाँ मनाइए दोस्तों। दीपावली पर ऐसे धन बन ये सब कुछ के बारे में मत सोचिए दोस्तों, आप खुशियाँ मनाइए दोस्तों, आप खुशियाँ मनाइए। धूप दीप जो है आशीर्वाद स्वरूप, प्रसाद स्वरूप सबको बांटे, मिठाइयाँ बांटे, सबको दीपावली की बधाई दे दोस्तों। इसलिए केवल ये सब धन और इन सारी चीज़ों के बारे में इतना चिंता बिल्कुल भी मत करें दोस्तों। आपका कार्य अगर सही है, आप अगर अपने कार्य में जो है ना एकाग्रता के साथ काम कर रहे हैं तो आपको उसका फल माँ लक्ष्मी ज़रूर देंगे दोस्तों। तो इसी विश्वास के साथ आप माँ लक्ष्मी की पूजन करें, धूप पूजन करें, ए धूप आरती करें, पंच नीराजन आरती करें ए, या फिर धूप दीप से ए, यानी कि जिस तरीके से भी आपको पसंद हो उस तरीके से आप पूजा आरती करें ए दोस्तों। और दोस्तों आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों धूप आरात्रिक की तरफ से यही प्रार्थना है कि आप साल भर जो है खुश रहे, माँ लक्ष्मी और श्री हरि विष्णु की कृपा आप पर बनी रहे ए दोस्तों, और इसी तरीके से आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहे दोस्तों। तो दोस्तों आप सभी को दीपावली की एक बार फिर से बहुत बहुत बधाई दोस्तों। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।